हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से welcome है इस क्लास में। और आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जो कि चैप्टर 3 है और जिसका नाम है parallel lines. ठीक है, तो आज की जो क्लास होगी इसमें हम एक्सरसाइज 3.1 सॉल्व करेंगे। तो देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इसमें क्या लिखा, draw a line segment of 6 centimetre and taking any point P, draw a parallel line at a distance of 2.5 centimetre. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले इस पूरे जो क्वेश्चन को ब्रेक करेंगे एक एक पार्ट में। सबसे पहला स्टेटमेंट देखो क्या लिखा है, draw a line segment of 6 centimetre. तो सबसे पहले एक सिंपल हमें एक लाइन खींचनी है 6 सेंटीमीटर की। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप स्केल से 6 सेंटीमीटर की एक लाइन खींच लेंगे। तो यहां से हम खींच लेते हैं 6 सेंटीमीटर की लाइन। तो ये देखिए मैंने 1 से 7 तक का ले लिया, ये हो गया 6 सेंटीमीटर। अब इसके इस तरीके से एरो बना लो। इस लाइन का कुछ हम नाम दे सकते हैं, तो लेट से इस लाइन का हम नाम दे देते हैं लाइन एल। अब इसके बाद हमको क्या करना है, इस लाइन पे एक कोई पॉइंट बनाना है और उसका नाम हम रखते हैं पी। मान लो ये एक पॉइंट हमने बनाया और इस पॉइंट का नाम है पी। ठीक है, अब क्या करना है, इस पी पॉइंट से 2.5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक और इसी के पैरेलल लाइन बनानी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इस पी पॉइंट से परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, तो उसको हम राउंडर की हेल्प से करेंगे। तो इसके लिए इस तरीके से राउंडर हम ले लेंगे और आपको क्या करना है, पी पॉइंट पे इस राउंडर को रखना है और एक सेमी सर्कल बनाना है जो कि इस लाइन को कट करेगा दो पॉइंट पे। इस तरीके से देखिए ऐसे हम सर्कल बनाएंगे। तो ये इस लाइन को देखो दो पॉइंट पे कट कर रहा है। अब हमें क्या करना है, इस पॉइंट पे राउंडर को रखना है जहां ये लाइन को कट कर रहा है और एक आर्क कट करना है इस तरीके से। तो ये देखिए यहाँ पे एक आर्क कट हुआ। अब हमें यहाँ पे जो आर्क कट हुआ है यहाँ पे फिर से एक और बार राउंडर रखना है और एक और आर्क कट करना है। ठीक है, तो आपको ये दो पॉइंट मिलेंगे इस सेमी सर्कल के ऊपर। अब आपको क्या करना है, इन दोनों पॉइंट के ऊपर राउंडर को रखना है। तो इस तरीके से राउंडर को रखेंगे और एक और आर्क यहाँ पे कट करेंगे ऊपर। देखिए हम क्या कर रहे हैं, देखिए परपेंडिकुलर लाइन अभी ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है, उसके बाद पैरेलल लाइन बनाएंगे। फिर दूसरे पॉइंट पे भी यहाँ पे रखेंगे राउंडर को। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे आपको एक क्रॉस मिलेगा। ये जो पॉइंट है, ये इस पॉइंट को हम बोलेंगे पॉइंट क्यू, ठीक है, और इस पॉइंट क्यू और पॉइंट पी को जोड़ देंगे आप तो एक परपेंडिकुलर लाइन बनेगी।
तो ये देखिए इस तरीके से हमने एक परपेंडिकुलर लाइन खींच ली लाइन एल के। अब आपको क्या करना है, 2.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस पे एक आर्क कट करना है। तो यहाँ स्केल से मेजर कर लेंगे 2.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ मैं मेजर कर रहा हूँ, तो ये हो गया 2.5 सेंटीमीटर। यहाँ पे रखना है राउंडर को और यहाँ पे एक आर्क कट करेंगे। तो ये वाला जो पॉइंट है 2.5 सेंटीमीटर वाला, इस पॉइंट का हम नाम दे देते हैं आर। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इस आर पॉइंट से एक और लाइन इसके पैरेलल खींचना है। तो इसको पैरेलल खींचने के लिए आपको क्या करना है, इसी आर पॉइंट से एक परपेंडिकुलर लाइन ऐसी खींचनी, जो हमने प्रोसेस यहाँ पे किया था वही प्रोसेस यहाँ पे करेंगे। अब तो आपको फिर से अब क्या करना है, राउंडर लेना है, इस पॉइंट are पे रखना है और एक सेमी सर्कल इस तरीके से कट करना है कि ये जो परपेंडिकुलर लाइन बनी है इसको ये दो पॉइंट पे कट करेगा। देखिए इस तरीके से आप बना लेंगे। देखिए मैंने थोड़ा बड़ा आर्क कट किया है यहाँ पे ताकि आपको क्लियरली दिखे, लेकिन आप छोटा आर्क लेके भी कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, फिर वही प्रोसेस करना है। यहाँ पे आपको राउंडर को रखना है। आप, आपको जो राउंडर का जो लेंथ है यानी आर्क लेंथ है वो चेंज नहीं करना है। यहाँ पे कट मार्क करना है, फिर यहाँ पे राउंडर को रखेंगे और एक और कट मार्क करेंगे। वही प्रोसेस जो अभी हमने किया था। तो ये दो आपको पॉइंट मिलेंगे। ठीक है, तो ये दो पॉइंट आपको जो मिले, यहाँ से फिर आपको क्या करना है, दोनों पे आपको राउंडर रख के एक और आर्क कट करना है इस तरीके से। देखो यहाँ पे पॉइंट राउंडर को रखा मैंने, एक इस तरीके से आर्क कट किया, फिर राउंडर को यहाँ रखेंगे और एक इस तरीके से आर्क कट किया मैंने। तो यहाँ पे आपको ये जो पॉइंट मिल रहा है, ये इस पॉइंट का नाम दे देते हैं एस, और ये एस और ये आर वाले पॉइंट को आप जोड़ देंगे और स्ट्रेट लंबा खींच देंगे तो वो लाइन इसके पैरेलल बन जाएगी। तो आइए देख लेते हैं, इसको ज्वाइंट कर लेते हैं हम। एस और आर वाले पॉइंट को हम खींच लेते हैं, इसको लंबा खींच लेते हैं और ये एक दूसरी लाइन बन गई। इस लाइन का हम कुछ और नाम दे देते हैं, let's say this line is M, तो इसके यहाँ नाम एम दे देते हैं। तो ये जो हमारा लाइन एम है, ये वाला लाइन और ये लाइन एल, ये बन गए पैरेलल। तो ये है हमारा रिक्वायर्ड लाइन, पैरेलल लाइन। देखिए अब हम करते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन, और इसमें क्या लिखा है, देखिए यहाँ पे आपको एक फिगर दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ लाइंस है, इस लाइंस के नाम है। तो ये जो लाइन है इसका नाम है एल, ये लाइन है इसका नाम है एम, और ये लाइन है इसका नाम है एन, ठीक है, और ये वाली जो लाइन है ये नाम है इसका टी।
ठीक है, अब हमें गिवन क्या है पहले देखें। गिवन है हमें कि लाइन L और M parallel है, यानी ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है। ठीक है, इसके बाद क्या गिवन है, जो T और M है, ये वाली लाइन T और ये वाली लाइन M ये परपेंडिकुलर है, मतलब ये वाला जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री बनेगा। ठीक है, इसके बाद हमें गिवन है T और N, ये वाली लाइन भी परपेंडिकुलर है, तो इसका मतलब क्या है, ये भी जो है ये होगा 90 डिग्री एंगल। अब इसमें आपको तीन चीज बताना है। पहला पार्ट में क्या लिखा है, M और N, क्या M और N parallel है? तो ये ऑब्वियस है, आपको पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी देखनी होगी। पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी क्या होती है, उसके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं। तो ये देखो, ये एक लाइन है M और दूसरी लाइन है N, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों ही 90 डिग्री हो रहा है, क्योंकि गिवन है क्वेश्चन में कि ये T perpendicular है M और N के, तो ये और ये एंगल इक्वल होंगे, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल बन गए, इसीलिए M और N जो है वो होंगे पैरेलल। बस यही एक स्टेटमेंट आपको लिखना है। उसके बाद दूसरा आ जाएंगे, दूसरे पार्ट में क्या लिखा है, क्या L और N भी पैरेलल होंगे? तो ये भी पैरेलल होंगे। देखो यहाँ पे क्या है, हमको ये ऑलरेडी गिवन है पहला कि L और M parallel है। ठीक है, ये गिवन है L is parallel to M, और अभी हमने फर्स्ट पार्ट में क्या प्रूफ किया, M और N parallel है, यानी M हो गया पैरेलल टू N, यानी L parallel है M के, M parallel है N के, इसका मतलब L और N भी आपस में पैरेलल होंगे। यहां से हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं, तो लिख सकते हैं L parallel to N। ठीक है, ये सेकंड पार्ट हो गया। अब थर्ड पार्ट में बताना है क्या T और L perpendicular होंगे, क्या ये भी 90 डिग्री होगा? तो ऑब्वियस है, अभी हमने प्रूफ किया L और N parallel है, L और N अगर पैरेलल है और L और M भी पैरेलल है, तो ये तीनों एंगल करस्पॉन्डिंग एंगल होंगे और सेम होंगे, तो ये भी जो है 90 डिग्री होगा। यदि ये 90 डिग्री है तो इसका मतलब क्या हो गया, T और लाइन L ये भी हो गए परपेंडिकुलर। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन, और इसका जो है डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है आपके सामने, और इसमें देखिए क्या क्या गिवन है। गिवन ये है कि तीन लाइन ए बी सी, देखो ये ए, ये बी, ये सी, ये तीनों लाइन जो है वो पैरेलल है, ये गिवन है। उसके अलावा दो लाइन ये एल और ये एम, ये क्या है, ये ट्रांसवर्सल है। और गिवन ये है कि पी क्यू और क्यू आर इक्वल है, यानी पी क्यू का डिस्टेंस और क्यू आर का डिस्टेंस इक्वल है, यानी P Q is equal to Q R है, ये गिवन है हमको क्वेश्चन में। अब आपको ये बताना है क्या ओ एन और एन एस का डिस्टेंस इक्वल होगा।
O N equal to N S, क्या ये इक्वल होगा या नहीं, ये हमें बताना है। तो देखो यहाँ पे कुछ करना नहीं, सिंपल सा पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी यूज करना है। प्रॉपर्टी क्या कहती है, देखिए आपके सामने लिखा है, if three lines, three parallel lines make equal intercept on one transversal. यदि कोई तीन पैरेलल लाइन है और वो इक्वल इंटरसेप्ट, यानी जैसे यहाँ बन रहा है पी क्यू और क्यू आर इक्वल है, ये इक्वल इंटरसेप्ट कहलाता है। अगर ये इक्वल इंटरसेप्ट बन, बना रहे हैं on one on one transversal, then it will make equal intercept on other transversal as well. यदि इस पे ये इक्वल इंटरसेप्ट बन रहा है एल ट्रांसवर्सल पे, तो एम वाली लाइन पे भी ये इक्वल इंटरसेप्ट बनाएगा, यानी O N equal to N S होगा, और ये प्रॉपर्टी होती है पैरेलल लाइन। चलिए अब हम करेंगे इसका फोर्थ क्वेश्चन। और देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, एक फिगर हमको दिया है और उसमें क्या लिखा है, A B is parallel to D C, यानी जो ए बी वाली लाइन है और जो डी सी लाइन है ये एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है। और दूसरा स्टेटमेंट दिया है कि ई एफ और ए बी ये भी पैरेलल है, E F is parallel to A B, यानी ए बी डी सी की भी साथ पैरेलल है और ए बी ई एफ के साथ भी पैरेलल है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन है इसमें। पहला क्वेश्चन आपको बताना है क्या ए बी, ई एफ और डी सी तीनों पैरेलल होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है, देखो अगर ए बी डी सी के पैरेलल है और ए बी ई एफ के भी पैरेलल है तो इसका क्या मतलब हो गया, ई एफ और डी सी भी आपस में पैरेलल होंगे, यानी तीनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल होंगी। तो फर्स्ट वाला क्वेश्चन तो इससे हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए आपको क्या दिया है, is F is the mid point of the line segment BC. यहाँ पे क्या दिया है, ये जो ई वाला पॉइंट है, ये पॉइंट जो है ये मिड पॉइंट है एडी वाले लाइन का, ठीक है। E is the mid point of line AD. तो आपको बताना क्या एफ मिड पॉइंट होगा सीबी लाइन का, तो ये भी होगा। यहाँ भी हमें पैरेलल लाइंस की प्रॉपर्टी यूज करनी है। तो यहाँ पे देखो अगर हम इस ये तीन लाइन को मान लेते हैं, हमने प्रूफ कर दिया सॉरी फर्स्ट पार्ट में कि पैरेलल है, A B E F D C parallel है, और ये वाली लाइन एक ट्रांसवर्सल बनेगी और ये वाली लाइन भी ट्रांसवर्सल बनेगी। तो यहाँ पे अगर ई मिड पॉइंट है तो DE is equal to E A होगा। क्यों होगा? क्योंकि ई मिड पॉइंट है, बीच वाला पॉइंट है ये, आगे समझ में। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये ट्रांसवर्सल का इक्वल इंटरसेप्ट बन रहा है यहाँ पे, ठीक है, इसमें इस तीनों पैरेलल लाइन की वजह से। अगर ये इक्वल इंटरसेप्ट कट कर रहा है ये पैरेलल लाइंस, तो इस वाले ट्रांसवर्सल में भी ये इक्वल इंटरसेप्ट कट करेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर ये इक्वल है तो इस तरफ भी इक्वल होगा, दोनों तरफ, ये प्रॉपर्टी है ना पैरेलल लाइन की। तो सी एफ होगा इक्वल टू एफ बी के, ठीक है। तो सी एफ और एफ बी अगर इक्वल है तो ये तभी इक्वल हो सकता है जब एफ मिड पॉइंट होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, इससे हम प्रूव कर सकते हैं F is mid point.
किसका मिड पॉइंट है? Mid point of CB। बस हो गया प्रूफ। चलिए अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पे भी एक फिगर दिया हुआ है और क्या गिवन है हमें, in the given figure L is parallel to M is parallel to N। यहाँ पे देखो लाइन है L parallel है M के और N के, यानी ये तीनों लाइन पैरेलल है, ठीक है। इसके बाद हमें बताना है क्या will the ratio of the intercept be equal, यानी क्या जो इंटरसेप्ट का रेशियो बन रहा है, दो ट्रांसवर्सल यहाँ पे, एक लाइन ये ट्रांसवर्सल है, एक लाइन ये ट्रांसवर्सल है, तो इनका इंटरसेप्ट का रेशियो क्या इक्वल होगा। इस सेंटेंस का मतलब पहले समझे। इंटरसेप्ट मतलब ये जो लाइन कट कर रही है ना, पैरेलल लाइन इस ट्रांसवर्सल को कट कर रही है, तो इंटरसेप्ट क्या हो गया यहाँ पे देखो ए बी और बी सी। तो अगर ये बोल रहे हैं ए बी अपॉन बी सी, यानी ये क्या हो गया रेशियो ऑफ इंटरसेप्ट, क्या ये दूसरे ट्रांसवर्सल के इंटरसेप्ट की इक्वल होगा, यानी डीई अपॉन ई एफ के बराबर होगा क्या, ये हमको प्रूफ करना है, ठीक है। समझ में आई बात। अब देखो यहां पे हमको क्या दिया है, यहां पे हमें तीनों लाइन पैरेलल है, तो यहाँ पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी यूज करेंगे। पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर एक ट्रांसवर्सल इक्वल इंटरसेप्ट कट कर रहा है तीन पैरेलल लाइंस के द्वारा, तो दूसरा ट्रांसवर्सल भी इक्वल इंटरसेप्ट कट करेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यहां हम लिख सकते हैं A B is equal to B C, ये होगा, और मान लो चलो इसकी वैल्यू भी कुछ होगी, चार सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, कुछ ना कुछ तो वैल्यू होगी ना इसकी। अभी हम मान लेते हैं फिलहाल चलो इसकी वैल्यू है एक्स, ए बी और बी सी इक्वल है तो ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, ठीक है। इसके साथ साथ ये भी इक्वल होगा, दूसरा ट्रांसवर्सल में भी इंटरसेप्ट इक्वल होगा, तो हम लिखेंगे DE is equal to E F, ठीक है। और इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, जरूरी नहीं है कि इसी के बराबर हो, ए बी और बी सी के बराबर हो, तो हम मान लेते हैं इसकी वैल्यू है वाई, तो डीई से इसकी वैल्यू हो गई वाई और ई एफ भी उतनी है वाई, ठीक है। अब ये एक्स और वाई की वैल्यू यदि हम इस इक्वेशन में रखें, ए बी की जगह क्या हो जाएगा एक्स, बी सी की जगह क्या हो जाएगा एक्स, और डीई की जगह हो जाएगा वाई और ई एफ की जगह भी वाई हो जाएगा। तो एक्स से एक्स कट जाएगा, वाई से वाई कट जाएगा, तो वन is equal to one, यानी एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ रहा है। इसका मतलब ये जो रेशियो है हमारा A B upon B C is equal to D E upon E F, तो ये हो गया प्रूफ। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन करेंगे हम इस एक्सरसाइज का, जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स। और यहाँ पे देखिए एक फिगर आपको दिया हुआ है और इस फिगर के बारे में क्या इंफॉर्मेशन है पहले आप ये समझ लें। यहाँ पे जो लाइन डी ए दी है CB है और OM, ये तीनों लाइन क्या है, लाइन सेगमेंट AB के परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर का मतलब क्या हो गया, ये भी एंगल 90 डिग्री है, ये भी एंगल 90 डिग्री है और ये भी एंगल 90 डिग्री है, तीनों एंगल 90 डिग्री है। अगर तीनों एंगल सेम है कोई भी तीन लाइन के, ये करस्पॉन्डिंग एंगल बनेंगे, ठीक है। देखो इसके भी ये जो 90 डिग्री एक तरफ है तो दूसरी तरफ भी 90 डिग्री होगा, इसका लीनियर पेयर का इधर 90 डिग्री है, इधर भी 90 डिग्री होगा क्योंकि 180 डिग्री होता है सम ऑफ लीनियर पेयर। तो इसकी जो है ना करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो गए, और अगर तीन लाइन के करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है तो वो तीनों पैरेलल होते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हम ये कह सकते हैं जो लाइन DA है वो पैरेलल किसके है, OM के, और OM parallel होगा CB के, यानी ये तीन लाइन हो गई पैरेलल। अब आपको देखो क्या दिया हुआ, ये जो लाइन है AO, ठीक है, इसकी लेंथ दी है 2.4 सेंटीमीटर और OC की लेंथ दी है 3.6 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे पहले पार्ट में इस क्वेश्चन के आपको क्या करना है, आपको ये रेशियो निकालना है AM upon BM, ये रेशियो कितना होगा ये निकालना है। अब देखिए यहाँ पे हम पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी यूज करेंगे। पैरेलल लाइन की क्या प्रॉपर्टी, यदि तीन पैरेलल लाइन है हमारे पास और यदि उसको एक ट्रांसवर्सल कट कर रहा है तो जिस रेशियो में ये वाला जो ट्रांसवर्सल इंटरसेप्ट हो रहा है उसी रेशियो में दूसरा ट्रांसवर्सल भी इंटरसेप्ट होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ये पैरेलल लाइन दिख रही है, तीन पैरेलल लाइन, इसको इसके लिए यहाँ पे अभी दो हम लेते हैं ट्रांसवर्सल, एक ट्रांसवर्सल है AC, दूसरा ट्रांसवर्सल है AB, ठीक है। तो AC जिस रेशियो में कट होगा उसी रेशियो में AB cut होगा। कहने का मतलब ये है कि AO upon OC ये रेशियो होगा इस ट्रांसवर्सल का, और इस ट्रांसवर्सल का क्या रेशियो होगा, AM upon MB, ठीक है। तो ये जो रेशियो है इस ट्रांसवर्सल का और ये जो रेशियो इस ट्रांसवर्सल का, ये दोनों रेशियो इक्वल होते हैं। ये होती है प्रॉपर्टी ऑफ पैरेलल लाइंस। अब हमें AO की वैल्यू पता है और OC की वैल्यू पता है, तो हम AO की जगह लिखेंगे 2.4 एंड OC की जगह लिखेंगे 3.6। अब आसानी से इसका रेशियो आ जाएगा, तो AM upon MB हम लिख सकते हैं, ये कट हो जाएगा 6 से, सिक्स फोर जा होता है 24 एंड सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ये अगेन कट हो जाएगा 2 से, टू टू जा फोर एंड टू थ्री जा सिक्स। तो इनका जो रेशियो आया two by three, A M upon B M का रेशियो आया टू बाय थ्री। ये हमारा हो गया फर्स्ट पार्ट। अब देखिए सेकंड पार्ट में हमें क्या दिया है, OB की लेंथ दी है, OB है 3 सेंटीमीटर, तो DO कितना होगा हमें निकालना है। अब यहां भी हम यही प्रॉपर्टी यूज करेंगे फिर से। ये आपको एक ट्रांसवर्सल दिख रहा है, इसका जो रेशियो होगा यानी OB upon OD, इसका इंटरसेप्ट का रेशियो और ये वाली ट्रांसवर्सल ए बी इसका रेशियो इक्वल होगा, यानी ए एम अपॉन एम बी के बराबर होगा। ठीक है, अब इसमें यहाँ पे आपको वैल्यू रखना है। ओ बी की वैल्यू देखो थ्री दी है तो यहाँ पे हम थ्री रख लेते हैं, और जो है ओ डी की वैल्यू नहीं दी है तो यहाँ लिख लेते हैं ओ डी, यानी ओ डी को हम डी ओ भी लिख सकते हैं, आगे पीछे करके कोई प्रॉब्लम नहीं है। ए एम अपॉन एम बी की वैल्यू अब हम निकाल चुके हैं, ये है टू बाय थ्री। ठीक है, बस अब इसको सिंप्लीफाई करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू मल्टीप्लाई हो जाएगा डी ओ में, two into D O is equal to three into three, इससे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री इंटू थ्री नाइन। अब टू को नीचे ले आओ तो D O is equal to nine upon two. अब इसको डिवाइड करेंगे तो पॉइंट में इसकी जो वैल्यू आती है वो आएगी फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो ये हुआ value of D O second part, और फर्स्ट पार्ट हो गया two by three. Hello dear friends.